हेलो स्टूडेंट्स, आज हम CLASS 12 के LESSON 3 के QUESTIONS AND ANSWERS का को समझेंगे। लेसन का नाम है ए FATHER'S LETTER। इसका प्रोज लेसन पहले वीडियो जारी किया जा चुका है, आप उसको पढ़ लें, समझ लें अच्छे से, उसके बाद ही इन QUESTIONS AND ANSWERS को समझें तो बेहतर होगा। पहला क्वेश्चन है, Why does the author choose this occasion to advise his son? लेखक के अपने पुत्र को सलाह देने के लिए इस अवसर का चुनाव क्यों करते हैं? लेखक जो है, why does the author choose, लेखक क्यों चुनता है this occasion, this अवसर को, to advise his son, अपने पुत्र को सलाह देने के लिए इस अवसर को क्यों चुनता है? आंसर देखिए, The author chooses this occasion to advise his son. लेखक अपने पुत्र को सलाह देने के लिए इस अवसर को चुनाव करते हैं बिकॉज, क्योंकि he is entering into school life, क्योंकि वह स्कूल लाइफ, विद्यार्थी जीवन में प्रवेश कर रहा है, बच्चा विद्यार्थी जीवन में प्रवेश कर रहा है। This can be considered as his first, first entrance into the world, और इसे दुनिया में उसका प्रथम प्रवेश भी समझा जा सकता है। लेखक कहता है कि जब भी बच्चा स्कूल पहली बार, कोई बच्चा जब स्कूल में जाता है पहली बार, तो वो दुनिया के लोगों से, तमाम तरह, तमाम तरह के बच्चों से पहली बार मिलता है, तो दुनिया में उसका पहला प्रवेश होता है। इसलिए उसका बच्चा जब स्कूल जा रहा है तो वो कहता है this can be considered as his first entrance into the world, यह इसे दुनिया में उसका प्रथम प्रवेश भी समझा जा सकता है। Another important reason is that, दूसरा महत्वपूर्ण कारण ये है, his health is now not good, जो पिता है, लेखक भी है, उनका स्वास्थ्य अच्छा नहीं है। And he does not hope to live long, और वे ज़्यादा दिन जीने की आशा नहीं करते। तो इन दो कारणों से वो सलाह देते हैं अपने बेटे को। सेकंड क्वेश्चन देखें आप, What happens if we prejudge people and future event, future events? What happens, क्या होता है, if we prejudge, यदि हम पूर्व धारणा बना लें, पीपल, लोगों के बारे में, एंड फ्यूचर इवेंट्स, और भविष्य की घटनाओं के बारे में। हम पहले से ही लोगों के बारे में और भविष्य की घटनाओं के बारे में मन में धारणा बना लें पहले से ही, तो क्या होता है?
तो आंसर देखें आप, if we prejudge people and future events, यदि हम लोगों के बारे में और फ्यूचर इवेंट्स के बारे में प्रीजज कर लें, पहले से ही धारणा बना लें, we can not remain impartial, तो हम निष्पक्ष नहीं रह सकते। इम्पार्शियल माने निष्पक्ष रहना, हम निष्पक्ष नहीं रह सकते। निश्चित तौर से हम पहले से ही जब सोच लें, जैसे हम किसी व्यक्ति से मिले नहीं हैं और हम के, हम उसके बारे में सोच लें कि वो बुरा है, या कोई जगह पर हम गए नहीं हैं, उस जगह के बारे में हम सोच लें कि वो तो ख़राब जगह है, तो पहले से ही धारणा बना लेना, जिनको हम जानते नहीं, मिले नहीं हैं, तो इससे हम निष्पक्ष नहीं रह सकते। And we will make enemies of half the world, और हम आधी दुनिया को अपना शत्रु बना लेंगे। इस तरीके से यदि हम पहले से ही किसी के बारे में बुरा सोच लें, बिना मिले बिना जाए कहीं पर, तो फिर आधी दुनिया को खराब मान लेंगे, लोगों को आधा दुश्मन मान लेंगे। तो इसलिए पहले की धारणा लोगों को नहीं बनाना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थर्ड क्वेश्चन है, what reasons does the father give his son for the hostile behaviour of his schoolmates? What reason does the father give, पिता क्या कारण देते हैं his son, अपने बेटे को, for the hostile behaviour, hostile behaviour यानी शत्रुतापूर्ण व्यवहार, बुरा व्यवहार, of his schoolmates, schoolmates माने उसके स्कूल के दोस्त, तो स्कूल के दोस्तों के शत्रुतापूर्ण व्यवहार के बारे में पिता अपने बेटे को क्या कारण देते हैं कि उसके दोस्त क्यों ऐसा शत्रुतापूर्ण व्यवहार करते हैं, क्या बताते हैं वो कारण। आंसर देखिए, about the hostile behaviour of the schoolmates his father gives this reason to his son. शाला के साथियों के शत्रुतापूर्ण व्यवहार का पिता पुत्र को यह कारण बताता है कि they are stranger to him, कि वे उसके लिए अजनबी हैं। स्ट्रेंजर माने अजनबी। They knew as little of him as he knew of them, वे उसके बारे में उतना ही कम जानते हैं। They knew as little यानी वे जो स्कूल के मित्र हैं उनके लिए दिया आया है, वे उसके बारे में उतना ही कम जानते हैं ऑफ हिम, उसके बारे में, as he knew of them, of them, जैसा कि वह उनका बेटा उनके बारे में कम जानता है। तो दोनों एक दूसरे के लिए अजनबी हैं, तो इस तरह का व्यवहार बन ही जाता है। फोर्थ क्वेश्चन है, what is the best way to disarm hostility? Disarm माने, अ, निरस्त करना, तो हॉस्टिलिटी शत्रुता, उसको निरस्त करने का बेस्ट वे क्या है, सर्वश्रेष्ठ तरीका क्या है?
सामने वाले से हमारी शत्रुता खत्म हो जाए, वो हमारे बारे में अच्छा सोचे, तो इसके लिए क्या सबसे अच्छा मार्ग है, रास्ता है? तो आंसर है the best way to disarm hostility is to avoid the faults that you see in others. शत्रुता को निरस्त करने का, ख़त्म करने का, डिसआर्म करने का सर्वश्रेष्ठ तरीका है टू अवॉइड द फॉल्ट्स, कि हम उन गलतियों को अवॉइड करें, नेगलेक्ट करें, that you see in others, जो तुम दूसरों में देखते हो उन फॉल्ट्स को, गलतियों को हम नज़रअंदाज करें, अवॉइड करें, तो फिर हमारी शत्रुता खत्म हो जाती है। क्योंकि प्रॉब्लम यही होती है कि हम दूसरों में जब कुछ कमियां देखते हैं तो हम उसको टोकते हैं, उसको पॉइंट आउट करते हैं, उसका मजाक उड़ाते हैं, दूसरों से बोलते हैं उसके बारे में, तो फिर वो भी हमारे लिए बुरा सोचता है, तो आपस में शत्रुतापूर्ण व्यवहार हो जाता है। जब हम दूसरे की गलतियों के बारे में सोचेंगे ही नहीं, उसको बोलेंगे ही नहीं, तो फिर शत्रुता खत्म हो जाती है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें ये देखो आप, मैंने क्वेश्चन ऊपर लिखे हुए हैं और इनके आंसर नीचे क्रम से लिखे हुए हैं। ये पहले का आंसर है, दूसरे का है, ये तीसरे का है। तो सेकंड देखें आप, फोर्थ फिफ्थ क्वेश्चन देखें आप। What should we never despise anyone for? हमें किसी को किस बात के लिए कभी अपमानित नहीं करना चाहिए, डिस्पाइज या नापसंद या अपमानित नहीं करना चाहिए हमें किसी को किस बात के लिए। What should we never despise anyone, किसी को भी, एनीवन फॉर, किसी बात के लिए भी। तो हमें किसी को किसी बात, किसी बात के लिए भी कभी नापसंद नहीं करना चाहिए, उसका अपमान नहीं करना चाहिए। आंसर है we should never despise anyone for anything that one can not help. हमें किसी को उस बात के लिए कभी अपमानित नहीं करना चाहिए जिस पर उसका वश नहीं है, जिसकी कि वो खुद मदद नहीं कर सकता, जिसका उस पर कोई वश नहीं है। जैसे कोई व्यक्ति गरीब है, कपड़े खराब पहनता है, तो हम उसको टोकें कि भैया कैसे कपड़े पहनता है, तो हम उसके साथ ऐसा नहीं बोल सकते उसको, क्योंकि ये उसकी मजबूरी है, उसके बस में नहीं है कि वो अच्छे कपड़े पहने। तो फिर हम किसी को, हमें किसी को उस बात के लिए डिस्पाइज नहीं करना चाहिए, अपमानित नहीं करना चाहिए जिस पर कि उसका कोई वश नहीं है। That one can not help. Six question है, what is the main difference between playmates and schoolmates? Playmates माने हमारे खेल के साथी जो हमारे साथ खेलते हैं, वो स्कूल के भी हो सकते हैं, स्कूल के बाहर के भी हो सकते हैं, मोहल्ले के हो सकते हैं, कहीं के भी हो सकते हैं। स्कूलमेट्स माने स्कूल के साथी जो स्कूल में हमारे साथ पढ़ते हैं। तो इन दोनों के बीच में अंतर क्या है? What is the main difference, मुख्य अंतर क्या है बिटवीन प्लेमेट्स एंड स्कूलमेट्स? खेल के साथी और स्कूल के साथियों के बीच में क्या अंतर है? तो आंसर देखिए आप, the main difference between playmates and schoolmates is that, इन दोनों में मुख्य अंतर है। Schoolmates are with us in the school. शाला के साथी हमारे साथ शाला के साथ साथ खेल के मैदान में भी साथ रहते हैं। Is that schoolmates are with us in the school as well as in the playground. School वाले बच्चे जो हैं दोस्त हमारे, वो हमारे साथ स्कूल में भी रहते हैं और खेल के मैदान में भी रहते हैं, as well as in the playground. But playmates are there with us only with during the play. परंतु खेल के साथ ही हमारे साथ केवल खेल के दौरान ही रहते हैं। तो ये इनका बेसिक अंतर है। सातवां क्वेश्चन है, what is the author's opinion on things and people we are yet to see and know. लेखक उन बातों या उन लोगों के बारे में क्या मत है we are yet to see and know, जिनको अभी हमको देखना है और जानना है। या फिर इसको बोलेंगे ऐसे कि लेखक उन चीज़ों और लोगों के बारे में क्या मत रखता है, ओपिनियन रखता है, जिनसे अब तक हम नहीं मिले हैं और न इन्हें जिन्हें हम जानते हैं। तो क्या मत रखता है? तो आंसर देखिए, द राइटर सेज, लेखक कहता है that we should not be prejudiced about the things and people we are yet to see. लेखक कहता है कि हमें उन चीज़ों और लोगों के प्रति पूर्वाग्रस्त से पूर्वाग्रह से ग्रसित नहीं होना चाहिए। प्रेजुडिस माने पूर्वाग्रह से ग्रसित होना, पहले से मन में किसी के लिए धारणा बना लेना, इसको कहते हैं प्रेजुडिस। तो वो हमको नहीं रखना चाहिए दूसरों के बारे में। We are yet to see, yet to see, जिनको हमें अभी मिलना है, देख, जिनको देखा नहीं है, मिले नहीं है, उनके बारे में पूर्वाग्रह नहीं रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what according to the author does contempt imply, imply. Contempt माने होता है तिरस्कार। तो लेखक के अनुसार कंटेम्प्ट क्या इम्प्लाई करता है, क्या अर्थ बताता है, क्या चिन्हित करता है, तिरस्कार क्या बताता है। यदि हम किसी के प्रति तिरस्कार करते हैं, कंटेम्प्ट करते हैं, तो इस कंटेम्प्ट का मतलब क्या होता है लेखक के अनुसार? तो आंसर देखिए, according to, to the author, लेखक के अनुसार कंटेम्प्ट इम्प्लाइज, तिरस्कार बताता है ट्रिम्फ ओवर यानी विजय पाना, विजय महसूस करना, एंड प्लेजर और खुशी, in the ill of another, ill of another, दूसरों के कष्टों में, बुराइयों में हम खुशी महसूस करें, हम खुद को विजय महसूस करें, खुद की जीत महसूस करें, तो ये कंटेम्प्ट का अर्थ होता है। It means इसका अर्थ होता है, यदि हम किसी की दूसरे की बुराई में खुशी खुश हो रहे हैं, उसकी विजय महसूस कर रहे हैं, अपनी जीत महसूस कर रहे हैं, तो आगे देखिए it means इसका अर्थ है that you are glad and congratulate yourself, कि आप खुश होते हैं और स्वयं को बधाई देते हैं। कॉन्ग्रेचुलेट योरसेल्फ, खुद को बधाई देते हैं on others failings and misfortune, दूसरों की जो असफलताएँ हैं, फीलिंग्स, और उनके जो दुर्भाग्य हैं, मिसफॉर्चून है, उन पर खुद खुश होते हैं और बधाई देते हैं। किसी का तो बेचारा फेल हो गया या किसी का कुछ बिगड़ गया या कुछ नुकसान हो गया और हम खुश हो रहे हैं, हम ताली बजा रहे हैं, हाँ साहब हमारी वजह से हो गया और हमने देख लिया, मज़ा आ गया। तो ये सब जो है ना तिरस्कार होता है, निगलेक्ट करना दूसरों को, ये गलत है, इस तरह का नहीं होना चाहिए। तो ये समझाने की कोशिश वो करता है लेखक। नवा क्वेश्चन है, what is the difference between life at home and life at school. Life at home घरेलू जीवन और लाइफ एट स्कूल स्कूल का जीवन, इनमें क्या अंतर है? घर के जीवन में और स्कूल के जीवन में क्या अंतर है? आंसर देखिए, the life at home is very comfortable, घर का जीवन बड़ा ही कंफर्टेबल होता है, आरामदायक होता है। You might do as you pleased, तुम जो चाहो जैसा चाहो वैसा कर सकते हो। You might do as you pleased, जैसा तुम चाहो वैसा कर सकते हो। बट एट स्कूल, परंतु स्कूल में, स्कूल there और इन द आउटसाइड वर्ल्ड, या फिर स्कूल हो या फिर बाहर की दुनिया हो, यू विल फाइंड कॉम्पिटिटर्स, तुम प्रतिस्पर्धी पाओगे एट एवरी टर्न, हर मोड़ पर, whom you have to defeat to stay ahead, जिनको तुम्हें आगे बढ़ने के लिए हराना पड़ेगा। बाहर की दुनिया में या स्कूल में तुम्हें अपना कॉम्पिटिटर मिलेगा जिसको तुम्हें एवरी टर्न, हर मोड़ पर, हर बार तुम्हें डिफीट करना होगा, हराना होगा, टू स्टे अहेड, आगे बढ़ने के लिए। तो ये आप देखते हैं स्कूल में आपके कॉम्पिटिटर रहते हैं, घर में कोई कॉम्पिटिटर नहीं रहता। अगला क्वेश्चन देखें आप, ये दस, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस लेसन का, पेपर में आता रहता है। एक्सप्लेन, व्याख्या करो, बताओ, true equality is the only true morality और ट्रू विजडम। सच्ची समानता ही सिर्फ नैतिकता या सच्ची बुद्धिमत्ता है। तो ये क्वेश्चन, सच्ची समानता, true equality is the only true morality, सच्ची नैतिकता और ट्रू विजडम, सच्ची बुद्धिमत्ता है। विजडम माने बुद्धिमानी। आंसर देखिए, this world is full of people, ये दुनिया लोगों से भरी है, who are competing hard with each other, जो एक दूसरे से कड़ा संघर्ष कर रहे हैं, कम्पीट कर रहे हैं, प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं एक दूसरे से। People try to get ahead of other, लोग दूसरों से आगे निकलने की कोशिश करते हैं बाई हुक और बाई क्रुक। बाई हुक और बाई क्रुक एक फ्रेज है, मतलब किसी भी कीमत पर, किसी भी कीमत पर लोग दूसरे से आगे बढ़ना चाहते हैं, एक दूसरे से प्रतियोगिता करते हैं। ट्रूली मोरल पीपल, परंतु जो सच्चे नैतिक लोग होते हैं, जो नैतिक व्यक्ति होते हैं, जो कुछ नैतिकता रखते हैं अपने मन में, दिमाग में, बिलीव इन इक्वालिटी, वो समानता में विश्वास करते हैं। वो किसी से कंपटीशन नहीं करते, किसी को छोटा बड़ा नहीं मानते। Truly moral people believe in equality, सच्चे नैतिक लोग समानता में विश्वास करते हैं। And this is true wisdom, और यही सच्ची बुद्धिमानी है। जब हम किसी को ऊंचा नीचा नहीं समझते, किसी से कंपटीशन की भावना नहीं रखते, तो यही सच्ची बुद्धिमानी है। सबको समान लेके चलते हैं। Truly moral people consider all equal to each other, सच्चे नैतिक लोग सभी को एक दूसरे के समान बराबर समझते हैं, इक्वल समझते हैं। आखिरी लास्ट क्वेश्चन देखिए, how does school life prepare a child to face the outside world. School life, विद्यार्थी जीवन एक बच्चे को किस तरह बाहरी दुनिया, आउटसाइड वर्ल्ड के लिए, के लिए सामना करने हेतु तैयार करता है, फेस करने के लिए तैयार करता है। तो स्कूल लाइफ कैसे बाहर की दुनिया में फेस करने के लिए किसी बच्चे को तैयार करती है, तो आंसर देखिए, school life prepares a child to face the outside world by teaching to be used to the unavoidable rubs and uncertain reception. Unavoidable rubs माने न टाल, टाल जिसको हम टाल नहीं सकते, ऐसी बाधाएं, इनको अनअवॉइडेबल जिसको टाल नहीं सकते, रब्स तो न टाले जाने वाली बाधाएं। और अनसर्टेन रिसेप्शन माने अनिश्चित बर्ताव, व्यवहार। तो ये हमको कई जगह देखने को मिलेगा जीवन में। जब हम कहीं जाएंगे तो हमको अनअवॉइडेबल रब्स भी मिलेंगे, जिनको ऐसी बाधाएं मिलेंगी जिनको हम टाल नहीं सकते, और कई बार अनसर्टेन रिसेप्शन मिलेंगे, अनिश्चित बर्ताव मिलेगा, हमारे साथ कोई ऐसा व्यवहार करेगा जो अनिश्चित होगा, हमको पता भी नहीं होगा कि ऐसा व्यवहार हमारे साथ ऐसी जगह मिलेगा। तो इन चीज़ों के लिए स्कूल लाइफ तैयार करती है। School life prepares a child to face the outside world. विद्यार्थी जीवन बच्चे को, अ, तैयार करता है बाहर की दुनिया के लिए, बाय टीचिंग, उनको सिखा करके, टू बी यूज्ड टू, उनको अभ्यस्त बना के, यूज्ड टू माने अभ्यस्त बनाना, to unavoidable rubs and uncertain reception. तो ऐसी चीज़ों, बाधाओं के लिए जिनको टाल नहीं सकते, ऐसे अनिश्चित व्यवहार जो हमको जीवन में मिलेगा आगे, उसके लिए अभ्यस्त हमको ये स्कूल जीवन सिखाता है, अभ्यस्त करना, बाहर की दुनिया का सामना करने के लिए हमको तैयार करता है। तो विद्यार्थियों, आपको ये क्वेश्चन आंसर समझ में आ गए होंगे।
ये सामने आपको स्क्रीन पर ये इसलिए दिखाया जा रहा है कि इस तरह ये प्रोज का लेसन आपका हो चुका है और आप इस वीडियो को आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करें और शेयर करें। परंतु कुछ लोग विद्यार्थियों ने समस्या बताई कि हमको सब्सक्राइब करना नहीं आता, तो इसके लिए हम बता रहे हैं कि जब भी आप इस वीडियो ख़त्म होगा तो आपके मोबाइल स्क्रीन पर इस तरह से दिखता है, जहाँ पर ये दिखते हैं, ये लाइक है, ये डिसलाइक है, ये शेयर का बटन है। तो कोई वीडियो पसंद आता है तो हम लाइक करते हैं, ना पसंद आता है तो डिसलाइक कर देते हैं। नीचे थंब रहता है, ऊपर थंब है तो लाइक करते हैं। शेयर जब हम किसी दोस्त को शेयर करना हो ये वीडियो उसके पास नहीं पहुंचा और हम उसको व्हाट्सएप से पहुंचा रहे हैं तो आप शेयर कर सकते हैं इसको दबा करके। डाउनलोड के बहुत फ़ायदे होते हैं। डाउनलोड इस वीडियो को आप डाउनलोड कर लेंगे तो आपको नेट यदि नहीं है आपके मोबाइल में तो आप ऑफलाइन भी इस वीडियो को देख सकते हैं, कई बार देख सकते हैं, पॉज करके आप क्वेश्चन आंसर्स को राइट डाउन कर सकते हैं, समझ सकते हैं। ऑफलाइन में आपका नेट बैलेंस ख़त्म नहीं होगा, एक बार आप डाउनलोड कर लेंगे तो। और सेव करके, सेव करने से एक फाइल में सेव हो जाता है और हम उसको तत्काल देख सकते हैं। और सब ये आप लाल से देख रहे हैं, ये चैनल का नाम है M.P.ENGLISH classes और इसके आगे ये सब्सक्राइब लिखा हुआ है लाल से। ये केवल आपको टच करना है, इसको आपको टच, इसको आप टच करते ही ये चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। और सब्सक्राइब का फ़ायदा ये रहता है कि हम आपको व्हाट्सएप से वीडियो नहीं पहुंचा पाते कभी, तो ये वीडियो सीधा आपके फ़ोन में ईमेल आईडी जो रहती है उसके इनबॉक्स में मेरे अपलोड करते ही पहुंच जाएगा। जैसे ही मैंने वीडियो बनाया और वीडियो आपके फ़ोन में, मोबाइल में ईमेल के इनबॉक्स में पहुंच जाएगा यूट्यूब का, और आप उसको देख सकते हैं। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूरी रहता है। सब्सक्राइब करना फ्री है, आप इसकी टेंशन ना लें, कोई फीस या पैसा आपका नहीं लगना है, केवल आपको ये सब्सक्राइब का लाल बटन टच करना है। और ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को अभी सब्सक्राइब लाइक करें। धन्यवाद।